hello friend, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? आपके अपने चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं साल 2022 में शारदीय नवरात्रि कब शुरू है, कब समाप्त है, घट स्थापना का शुभ मुहूर्त क्या है, महाअष्टमी, महानवमी और दशहरा कब है। तो पूरी जानकारी इस वीडियो में हम आपके साथ आज शेयर करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को चालू करते हैं और देखते हैं कि नवरात्रि कब चालू हैं और कब समाप्त हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, वैसे तो सभी लोगों को लगभग पता होता है कि साल में जो है चार बार नवरात्रि आते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं गिने चुने जिनको नहीं पता होता कि साल में चार बार नवरात्रि आते हैं। मतलब दो नवरात्रों के बारे में नहीं पता होता, गुप्त नवरात्रि जो होते हैं उनके बारे में नहीं पता होता। वो जो है साधु संन्यासी लोग रखते हैं, बहुत कम लोग होते हैं जैसे जो आम लोग रखते हैं, वैसे वो ज़्यादातर साधु संन्यासी ही रखते हैं। और जो दो नवरात्रि होते हैं, एक चैत्र नवरात्रि और एक ये शारदीय नवरात्रि जो अब आने वाले हैं, इनका कुछ ज़्यादा ही महत्व होता है। इनको बच्चा बच्चा जानता है इन नवरात्रों के बारे में, पूजा अर्चना करते हैं सभी बच्चे भी, बच्चे भी करते हैं जो है इनके पूरे नौ जो व्रत होते हैं बच्चे भी करते हैं, माता के लिए प्रार्थना करते हैं, अर्चना करते हैं माता से। और शारदीय नवरात्रों में जो है माता रानी को पहले ही दिन लेके आते हैं, दुर्गा माता की जो है मिट्टी की तस्वीर मूर्ति को लेके आते हैं और उनकी स्थापना करते हैं, नौ दिन तक उनकी सेवा करते हैं और दसवें दिन जो है उनका विसर्जन करते हैं। कहा जाता है कि मिट्टी की जो है माता दुर्गा की मूर्ति जो लाते हैं लोग, उनकी स्थापना जब घर में करते हैं, नौ दिन तक उनकी सेवा करते हैं, फिर उनको बेटी की तरह विदा करते हैं, तो माता रानी बहुत ही प्रसन्न होकर खुश होकर उनको आशीर्वाद दे के जाती है सदा सुखी रहने का। तो फ्रेंड्स, और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो जैसे अपने अपने घर के अलग अलग परंपरा है, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनके घर में पहले से ही मतलब तस्वीर होती है, उन्हीं पूजा की मतलब सालों साल तक उसी एक तस्वीर से करते हैं वो अपना अपना सबका अपना अपना घर का रीति रिवाज है, उस हिसाब से आप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, तो फ्रेंड्स चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कलश स्थापना का शुभ मुहूर्त। इसमें जो है आप चौकी भी लगाएंगे इसी मुहूर्त में, आप जो है कलश स्थापना भी इसी मुहूर्त में आपको करनी है, जो मैं अब आपको बताने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, शारदीय नवरात्रि 2022 में कलश स्थापना का जो शुभ मुहूर्त है वो है 26 सितंबर 2022 सुबह छः बज के ग्यारह मिनट से सुबह सात बज के इक्यावन मिनट तक शुभ मुहूर्त है। तो इस मुहूर्त में आप जो है पूजा चौकी मतलब चौकी और कलश स्थापना वगैरह कर सकते हैं इसी मुहूर्त में। अगर आप बाई चांस आपको जल्दी लगता है ये समय आप नहीं कर पाते इस समय में, सुबह छः बज के मैं फिर से बता देती हूँ आपको, कलश स्थापना का शुभ मुहूर्त है छब्बीस सितंबर 2022 सुबह छः बज के ग्यारह मिनट से सुबह सात बज के इक्यावन मिनट तक शुभ मुहूर्त है। इस मुहूर्त में आप जो है कलश स्थापना कर सकते हैं। अगर आपको समय नहीं मिल पाता है इतनी जल्दी तो दूसरा जो मुहूर्त है वो है अभिजीत मुहूर्त। इसमें भी आप कल कलश स्थापना कर सकते हैं। ये भी बहुत अच्छा मुहूर्त होता है। इसमें अगर आप सुबह के मुहूर्त में अगर नहीं कर पा रहे तो आप इस वक्त पे आराम से कर सकते हो। इसका जो टाइम है वो है अभिजीत मुहूर्त का टाइम सुबह ग्यारह बज के अड़तालीस मिनट से दोपहर बारह बज के छब्बीस मिनट तक। तो इस मुहूर्त में जो है आप कलश स्थापना कर सकते हो, अगर आप सुबह नहीं कर पा रहे तो इसमें कर सकते हो। तो फ्रेंड्स मैं फिर से बताती हूँ, ये दूसरा वाला मुहूर्त सुबह ग्यारह बज के अभिजीत मुहूर्त है, सुबह ग्यारह बज के अड़तालीस मिनट से दोपहर बारह बज के छब्बीस मिनट तक अभिजीत मुहूर्त है। पहला, अब मैं आपको बताती हूँ, पहला नवरात्रा जो है छब्बीस सितंबर 2022 दिन सोमवार को शुरू हो रहा है। पहला नवरात्रा है छब्बीस सितंबर दिन सोमवार 2022। और जो दुर्गा पूजा होगी वो है चार अक्टूबर 2022 दिन मंगलवार को होगी दुर्गा पूजा। और जो विजयदशमी है वो है पाँच अक्टूबर 2022 बुधवार के दिन। तो ये तीनों मैंने बता दिए हैं, मुहूर्त भी आपको बता दिया है। और चार अक्टूबर की माँ दुर्गा पूजा है और विजयदशमी जो है पाँच अक्टूबर की है। तो ये दोनों मुहूर्त ही बहुत शुभ है। इन दोनों मुहूर्त में आप आराम से जो है कलश स्थापना कर सकते हैं। इसमें सुबह सुबह उठ के जो है अपने नहा धो के पवित्र होके अपने घर को एक दिन पहले साफ़ सुथरा कर लेना है। जहाँ पे आप चौक चौकी लगाने वाले हैं माता की, उस जगह को आपको साफ़ सुथरा कर लेना है। आपको एक लकड़ी के पट्टे पे या चौकी पे माता रानी की जो है चौकी लगानी है, मतलब माता रानी को स्थापना करनी है और उनके साथ मतलब कलश स्थापना भी करनी है आपको। और उसके बाद आपको पूजा अर्चना वगैरह आरती वगैरह करनी है माता की। अगर आप घर में मिट्टी की मूर्ति लेके आते हैं तो आप मिट्टी की जो है उसी उससे एक दिन पहले ला के रख लीजिए और उसकी स्थापना जो है पहले नवरात्रि वाले दिन कर सकते हैं। बहुत ही शुभ माना जाता है माता की मिट्टी की मूर्ति ला के उनको घर में नौ दिन तक पूजा पाठ करते हैं, सेवा करते हैं। उसके बाद जो है दसवें दिन जो उनका जो है विसर्जन कर देते हैं। ऐसे घर में माता रानी ज़रूर अपना आशीर्वाद दे के जाती है। वैसे तो देखिए सभी जो है अपने मन भाव से सच्चे मन से पूजा अर्चना करते हैं। सबकी अपनी अपनी अलग अलग परंपराएं होती हैं, जिस तरीके से आप करना चाहते हैं वैसे करिए। माता रानी हर किसी की, हर अपने हर एक भक्त की सुनती हैं। और फ्रेंड्स नवरात्रि के पहले दिन अपने घर में एक छोटी सी अंगूठे के बराबर गणेश जी की मूर्ति ज़रूर लेके आइएगा। एक पीतल की गणेश जी की मूर्ति अंगूठे के बराबर ज़रूर लेके आइएगा। मान्यता है कि शारदीय नवरात्रि हो या कोई भी नवरात्रि, उनमें अगर माता की चौकी के साथ साथ गणेश जी की मूर्ति की स्थापना भी की जाए और अपने बाद में नवरात्रों के बाद अपने घर के मंदिर में रख लिया जाए, मतलब कहते हैं कि गणेश जी की मूर्ति के साथ साथ जो है रिद्धि सिद्धि भी आ, साथ में ही आती हैं और अपना वास हमेशा अपने उनके घर में बनाए रखती हैं, आशीर्वाद बनाए रखती हैं अपना। तो इस नवरात्रि आपके घर में अगर गणेश जी नहीं हैं तो छोटी सी मूर्ति ज़रूर लेके आइएगा अपने घर में और उनकी भी स्थापना पूजा अर्चना ज़रूर करिएगा। वैसे देखिए हर पूजा में गणेश जी की पूजा होती है, अगर नहीं है तो ज़रूर लेके आइएगा आप। पूछना हो और ऐसी जानकारी कोई भी जानकारी चाहिए हो तो आप आराम से जो है मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको ज़रूर जवाब दूंगी, हर कमेंट का जवाब दूंगी। और अगर आपको कुछ भी जानना हो, कुछ अलग से नवरात्रों के बारे में या कुछ भी, तो आप मुझे ज़रूर कमेंट करिएगा। तो फ्रेंड्स, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मैं आपको बहुत ही सरल सिंपल भाषा में समझाती हूँ, बताती हूँ। इसमें ये नहीं है कि आपको कुछ समझ में ना आए, ऐसा कुछ नहीं है। मैं जिस तरीके से समझाती हूँ। और फ्रेंड्स, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करिएगा। तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में ऐसी अच्छी सी एक और वीडियो के साथ। जब तक के लिए जय माता दी।